हमें पहली बार गुपता कोड की लॉंचिंग कर रहे हैं और 2021 में गुपता कोड ने हड़पन शब्दों को पढ़ लिया है उसके अधार पर हम 3-3 मिनट की सीरीज करेंगे फर्स्ट हडपन सील के बारे में हम जानेंगे कि उसमें क्या लिखा हुआ है 1830-1840 AD के बीच में मेजर कलाक मेशन जो एक बिटिश आर्मी में आफिसर थे उन्होंने वहां से रिजाइन किया और वो अपनी खोज के लिए पंजाब में पहुंचे पंजाब उसमें बिटिश राज में नहीं था वहां उन्होंने हडपा जाकर एक सील को पाया और ये सील ज देख रहे हैं उसका के उपर जो लिखा हुआ था और उसका प्रिंट इस पे आप ये देखेंगे एक दो तीन चार पाँच ये पांक शब्ध कुदे हुए थे और ये दो डंडे जो है ये एक मात्राएं थी इसमें एक जानवर खड़ा है और उसके आगे एक धुआ देने वाला यंतर है जिसको हम होली स्मोक जो हम पूजा के आम तोर पे हिंदू पूजा के लिए यूज करते हैं वो एक कॉर्डरान इस पशू के आगे दिखाया गया है वैसे ही एक और सील हाथी की ये जो सील मिली है इसमें अगर आप ध्याद देंगे जो ये शब्ध है एक दो सील में भी बिले है जैसे ये पांसवास्तिका वाली और उसके बाद ये राइनोसौर्स वाली गैंडे वाली सील इसमें भी ये तीन शब्द लिखे गए है और दीसरी जिसको हम बोलते हैं मार्शल डैविल सील इसके बारे में detail में हम बार में जानेंगे अब इसमें ये जो भरम सुरूब के बारे में ङ्क्यान देती है kayak कि जो वेदास की basic philosophy है कि हिंद्व जो है वो अपना अस्तित्र जब तक रहता है तैकि मरने से पहले हम अपना भरम सुरूब को प्राप्त करें और ये भरम सुरूब की प्राप्ती ही वेदों का एक मुख्य ज्यान है ये इन पांच सीलों में ये ही मैसेज अंकित किया गया है तो ये बहुत ही खुशी की बात है मिरको की जो हम फस सील में ये देखते थे और ये स्पेकुलेट करते थे ये समझते थे कि शायद इन सीलों में बिزनस के बारे में लिखा हुआ था बलकि इसमें बर्म सुरूप के प्राप्ते के बारे में लिखा हुआ था धन्यवाद बाकी का हम पार्ट टू में अगले सीज़ के बारे में जानेंगे नमश्कार